असलामलेकूम और रहमतुल्लाह बरकातों जी नाजरीन ये देखें मैंने स्टिच की है और इसी के साइज का दूसरा में बनाने लगी हूं एक और सूट ठीक है यह देखें तर्टी नाइन है इसके लिम्भाई होची सारा नाप नियाना तो मैंने आपको सिखा दिया वाद अ अज़िए ना अमने डेर इंच से ज्यादा रखी है ठीक है डेर इंच जादा रखें त्यार और यह हम आठ इंच पे लगाएंगे निशान ठीक है आठ इंच इसका मोड़े किकटाई करेंगे आठ इसको अ जरी अएंच फिक यसे बाइप है अधर से लिगाने इसको ऐसे गोलव माम सुट कर शथुरे और इसका थैसे इंच प्रहू नका अधर से शाय करेंगे कटाई के लिए यह कटाई है यह कटाई यह इसलाई ठीक है ये उपर से लेके नीचे तक 15 और चस्ट से लेके तक 14 और इधर हम ने 20 रख नाँ स्लाइब के लिए इदे से 1.5 इंच यह हमारी स्लाइब कटाई है और यह हमारी स्लाइब और नीचे तब हम इदर भी निशान लगाएंगे गेरा गेरिका भी आसी निशान लगाएंगे ठीक है जो बिसी त्यार रखना है और हमने तेर एंच कट्ट करने हैं और दिकस लेके इदर तक यह हमारी सिद्धी कटाई होगे हम कट्टिंग करने लगें यह सिद्धी करके और आदा एंच इदर करने हैं ठीक है यह आगे वाल है आगे वाल है और इसी को राके पिछे वाला भी कटिंग कर लेंगे ठीक है आप मैंस लाई करते हैं वक्ता आपको बताती है हाँ नाजरीं यह देखें यह ना बाज है इसकी हमने इकी सिंच त्यार रखना है यह इकी सिंच ठीक है आदा इंच उपर से और एक इंच नीचे से हो जाएगा बाई सिंच ठीक है और इदर से हमने यह तीन इंच दस लेना है गुलाई के लिए नौ इंच हमने त्यार रखना है यह देखें नौ मैं नौ इंच हमने त्यार इंच अधर थक है इसे रोंड शेव में दे रहें और यह बेल वाले बाजु बनाना ने इधर पूरा ही रखना है चिक है और दर मियान से हम कटिंग करे इसे ही इधर से हम 8 इंच ठीक है यह कटिंग कारते हुए इससा शेव देख थोड़ी इसी बस यह शेव मिल जाए है इधर से नहीं काटना और यह है है और मैं आपको अगे वाली कटिंग बता दूँ यह दो पीछे वाले है दो रहा है अगे वाले को पकड़ के ऐसे यह हमारी कटिंग है ठीक है यह राफ कपड़ा भी काट देना यह ठीक है एसे ओ क्यों चुलोच